नमस्कार दोस्तों, Lead India Law एसोसिएट्स यानी लीला के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताऊंगा अपने दर्शक का एक प्रश्न, और उन्होंने लगभग हर वीडियो पे कमेंट करके बोला है कि शादी के बाद से, कोर्ट मैरिज के बाद से हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन लेते कैसे हैं, इसके बारे में आप डिटेल में बताइए। दोस्तों, जब कभी भी आप शादी करते हैं तो जब आप कोर्ट मैरिज कर लेते हैं तो कोर्ट मैरिज करने के बाद से कई बार आपको यह लगता है कि आपको प्रोटेक्शन लेने की ज़रूरत होती है। सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूँ प्रोटेक्शन मिलता कैसे, होता क्या है प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन का मतलब यह बिल्कुल नहीं होता है कि पुलिस आपके साथ चलेगी, हमेशा प्रोटेक्ट करेगी, बॉडीगार्ड की तरह पुलिस चलेगी, ऐसा नहीं होता। प्रोटेक्शन का मतलब यह होता है कि कोर्ट आदेश पारित कर दे या फिर आपके पास लीगल डॉक्यूमेंट हो जिससे पुलिस आपको सुरक्षा प्रदान करे। सुप्रीम कोर्ट का आपको एक वीडियो मैंने ज़रूर अपलोड हुआ होगा या होने वाला होगा, जिसमें मैंने ऑलरेडी बताया है कि सुप्रीम कोर्ट के क्या गाइडलाइंस है एक कपल के सुरक्षा के लिए। उसमें एसीपी, जो जिले के एसपी होते हैं, उनका अधिकार होता है, उनका कर्तव्य है, उनकी ड्यूटी है कि वो कपल्स की सुरक्षा का ध्यान रखें। अब अगर आपने लीगल तरीके से शादी किया है तो आपके मैरिज सर्टिफिकेट के आधार पर ही पुलिस आपको प्रोटेक्शन दे सकती है। आप ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं तो आप इंटीमेशन लेटर भिजवा दें, न्यूज़पेपर में आप पब्लिकेशन करवा दें, जो आपको पहले भी वीडियो बताया हुआ है। लेकिन अगर सिचुएशन ऐसा हो जाए कि आपके पीछे पुलिस लगी हुई है या फिर आपके घर वाले लगे हुए हैं, पुलिस आपको कोई सपोर्ट नहीं कर रही है, तब आप जाते हैं हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट में जब आप जाते हैं तो वहाँ पे आप प्रोटेक्शन ऑर्डर ले सकते हैं। वहाँ पे रीट पिटीशन फाइल किया जाता है। रीट पिटीशन मतलब यह है कि कोई भी नागरिक सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है, हाई कोर्ट में जा सकता है। अगर उसके फंडामेंटल राइट का वायलेशन हो रहा है तो कोई भी नागरिक सीधे सीधे हाई कोर्ट में अपने स्टेट के या जहां वो रहते हैं उन उस स्टेट में या जहां पे टेम्परेरी रह रहे हो उस स्टेट के हाई कोर्ट में जा करके आवेदन दे सकते हैं और वो ये कह सकते हैं कि हमारे जीवन को खतरा है, हमने कोर्ट मैरिज किया हुआ है और हमारे पीछे समाज के लोग, परिवार के लोग लगे हैं और हमें मार पिटाई कर सकते हैं, हमारे जान की सुरक्षा किया जाए। तो रीट पिटीशन के आधार पे पुलिस जो है, रीट पिटीशन के आधार पे कोर्ट पुलिस को आदेश देती है कि इस कपल की सुरक्षा किया जाए। आमतौर से कोर्ट का यह आदेश होता है कि आप यह जांच करें कि कपल की शादी प्रॉपर हुई है नहीं हुई है, आप कपल को सुरक्षा प्रदान करें। शादी की कोई गारंटी नहीं लेती है, लेकिन अगर वास्तव में कोई सुरक्षा के समस्या है तो कपल को सुरक्षा प्रदान करें। वो जो लेटर हाई कोर्ट से इशू होता है वो एसएपी के पास आता है, कंसर्न्ड एसएपी के पास में, थाने में, जहां भी आप भिजवाना चाहेंगे आप वहां पे वो जाएगा एसपी के पास में, और वहां पे उस लेटर के बेसिस पे अगर जो थाने के जो एसीपी, जो उस एरिया के एसपी होते हैं वो कपल को या तो बुलाते हैं या फिर उनसे फ़ोन पे बात करते हैं या आप खुद भी जाते हैं तो वो आपको रिस्पॉन्स करते हैं कि भाई आपको अगर सुरक्षा की दिक्कत है तो हम आपको सुरक्षा प्रदान करेंगे। नॉर्मली वो कॉन्टैक्ट नंबर, अपना मोबाइल नंबर इत्यादि प्रोवाइड कर देते हैं और वही मोबाइल नंबर लेकर कहते हैं कि अगर कभी भी आपको लगे तो आप मुझे कॉल कर लें। इस तरह से आपको प्रोटेक्शन मिलता है। अब दोस्तों, क्या हमें हर केस में सभी कोर्ट मैरिज में प्रोटेक्शन के लिए जाने की ज़रूरत है? नहीं। सबसे पहले ज़रूरी है कि आप लीगल तरीके से मैरिज को कर लें। लीगल तरीके से मैरिज करने के बाद से ज़रूरी है कि आप अगर लगे तो आप हाई कोर्ट में जाएं प्रोटेक्शन के लिए। इसके लिए मेरा पर्सनल नंबर आपको मिलता है, आप डायरेक्ट बात कर लें, बात करके आपको सब कुछ मालूम चल जाएगा। बुकिंग कराते हैं, पर्सनल नंबर मिलता है। मैरिज कर लिया, मैरिज करने के बाद से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, आप अपने सिचुएशन के बारे में बात कर सकते हैं। अगर लगेगा तो हाई कोर्ट में भी जा सकते हैं। अलग अलग स्टेट में हाई कोर्ट के हमारे जो कॉन्टैक्ट के एडवोकेट्स हैं वो लोग ये काम देखते हैं। हम आपको वहाँ पे रेफ़र कर देंगे, वो आपको पूरी सहायता करेंगे। उनके कुछ फीस होंगे, उस फीस के बेसिस पे आपको प्रोटेक्शन दिलाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।